Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Haunting Network. तो आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं the nutty professor को, जो कि 1996 में रिलीज हुई थी और ये एक कॉमेडी और रोमांस फिल्म है जिसे आईएमडीबी पर 5.7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी गई है। तो आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए और स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो मूवी की शुरुआत होती है और एक मोटा सा प्रोफेसर बताया जाता है जिसका नाम शर्मन क्लम होता है, जो कि एक कॉलेज में प्रोफेसर के तौर पर काम करता था। उसे सभी लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन उसके मोटापे की वजह से वो काफ़ी मुसीबतों में कई बार पड़ चुका था। तभी कॉलेज में वहाँ पर हड़कंप मची हुई थी, क्योंकि पता चलता है कि कुछ चूहे वहाँ पर आज़ाद हो गए हैं। कई सारे चूहे, जो कि कुछ पाँच हज़ार चूहे पूरे कॉलेज में हड़कंप मचा रहे थे। वो एक साइंस लैब में थे जहाँ पर उनके ऊपर प्रोजेक्ट किया जा रहा था, लेकिन वो किसी की गलती की वजह से वहाँ से आज़ाद हो गए हैं। थोड़ी इन्वेस्टिगेशन की जाती है, तभी पता चलता है कि शर्मन के हाथों से ये लीवर खींचा गया था, जिसकी वजह से वो चूहे वहाँ से आज़ाद हुए थे और जिस वजह से वहाँ के स्टूडेंट्स को भी कई सारी प्रॉब्लम से गुजरना पड़ा था। तभी शर्मन शैली के पास जाता है, जो कि एक चूहा था और वो शर्मन की काफ़ी ज़्यादा अच्छी दोस्त थी, क्योंकि वो भी उसी की तरह ही काफ़ी ज़्यादा फैट थी। शर्मन और उसके लोग ऐसे प्रोजेक्ट, ऐसे फार्मूला पर काम कर रहे थे जिसकी वजह से एक काफ़ी ज़्यादा मोटे इंसान का वेट चंद सेकंडों में कम किया जा सकता है। तभी वो शैली पर इसका इस्तेमाल करते हैं और शैली 85 ग्राम्स वज़न कम कर लेती है ऑटोमेटिक। शर्मन का लैब असिस्टेंट उसे ये डोज बढ़ाने की सलाह देता है, लेकिन शर्मन ऐसा करने से उसे मना कर देता है, क्योंकि वो बताता है कि ऐसा करने से शैली को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम और नुकसान हो सकता है। और फिर कॉलेज के डीन उसे ऑफिस में बुलाते हैं और उसे उस और चूहों की हुई प्रॉब्लम्स की वजह से उसे काफ़ी ज़्यादा बातें सुनाते हैं। वो उसे उस हादसे के बारे में बताते हैं कि उस हादसे की वजह से काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है कॉलेज को, काफ़ी ज़्यादा फंड्स हम खो रहे हैं। और हार्लर नाम का एक इंसान जो कि कॉलेज को 10 मिलियन डॉलर डोनेट करने वाला था, वो इस इंसिडेंट की वजह से अब क्या करेगा कुछ भी पता नहीं, इसीलिए मैं उसे नहीं खोना चाहता, तो जो भी करना सोच समझ कर करना। तभी बताया जाता है कि शर्मन का लेक्चर शुरू हो जाता है और उसके काफ़ी ज़्यादा विशाल पेट की वजह से उसका नीचे का लिखा हुआ सभी उतनी लाइन मिट जाती है और उसे पता भी नहीं चलता। सभी स्टूडेंट्स उसके ऊपर हंस रहे थे। तभी एक नई टीचर वहाँ पर आती है जिसका नाम स्कारला था। स्कारला शर्मन को बताती है कि वो उससे कब से मिलना चाहती थी, क्योंकि वो उसके काम को काफ़ी ज़्यादा पसंद करती थी। उसकी खूबसूरती की वजह से वो उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करने लगा था। तभी शेरमन को घर पर बताया जाता है, जो कि अपनी फैमिली के साथ डिनर कर रहा था। तभी हमें पता चलता है कि उसके फैमिली में हर एक इंसान उसी की तरह मोटा है और मोटापे की प्रॉब्लम से उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें का सामना करना पड़ता था। इसीलिए शेरमन को लगता था कि ये हमारी फैमिली प्रॉब्लम है, लेकिन उसके फादर उसे कहते थे कि शेरमन तुम दुनिया में कुछ भी कर सकते हो, लेकिन अपने मोटापे को बिल्कुल भी कम नहीं कर सकते। और वो अपने इस मोटापे की प्रॉब्लम से भी काफ़ी ज़्यादा खुश थे और उन्हें खाते वक्त गैस पास करने की काफ़ी ज़्यादा बुरी आदत थी, जिस वजह से वो तभी गैस पास करने लग जाते हैं और इतनी देर तक करते हैं कि उनकी पॉटी निकल जाती है और वो अपना ड्रेस चेंज करने के लिए वहाँ से जाते हैं। और शेरमन को ये चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तभी उसकी मॉम उसे दिलासा देती है, उसे कहती है कि तुम कितने भी मोटे हो जाओ और कैसे भी दिखो, लेकिन तुम्हारा दिल काफ़ी ज़्यादा सुंदर है, जिस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हो जाता है। तभी वो कार्ला के घर चला जाता है उसे डेट का पूछने के लिए और वो डेट पर उसके साथ चलने के लिए हाँ कर देती है। वो काफ़ी ज़्यादा खुश था और वो फ्राइडे को डेट पर जाने का प्लान करते हैं। वो घर पर आता है, वो काफ़ी ज़्यादा खुश था क्योंकि उसकी पसंद की लड़की के साथ वो डेट पर जा रहा था। तभी वो घर पर आकर टीवी स्टार्ट करता है और देखते देखते उसकी आंख लग जाती है और तभी उसे एक सपना आता है। वो सपना देखता है कि कार्ला और वो एक बीच पर घूमने गए हैं और कार्ला उसे किस करती है, लेकिन उसकी वज़न की वजह से कार्ला मिट्टी में धंसते जा रही थी। तभी वो घबरा कर उठ जाता है और टीवी में देख रहा था कि वो इंसान कह रहा था कि ये मैं कर सकता हूँ, ये मैं कर सकता हूँ, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा जोशीला हो जाता है और वो अपना वज़न कम करने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार था। और तभी वो जिम लगा लेता है और फिर वो साथ ही जुम्बा क्लासेस में भी ज्वाइन हो जाता है और फिर काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी फ्राइडे आ जाता है और वो क्लब में जाते हैं घूमने के लिए। वो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे, लेकिन वहाँ पर एक कॉमेडियन आया था जो कि लोगों के मज़े ले रहा था और जब वो शेरमन को देखता है तो वो शेरमन की काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती कर देता है, जिस वजह से शेरमन को रोना तक आ जाता है। वो काफ़ी ज़्यादा दुखी था। तभी कार्ला और शेरमन घर आ जाते हैं और कार्ला उसे अच्छा फील करवाने के लिए उसे उसकी तारीफ करती है। वो उसे thank you बोलता है और वहाँ से चला जाता है और वो घर पर अकेला था, जिस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा दुखी था और रो रहा था, जिस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा जंक फूड खा रहा था। वो आइसक्रीम खाते खाते सो जाता है। तभी उसे एक सपना आता है फिर से कि उसे हार्ट अटैक आ गया था उसके मोटापे की वजह से और वो अस्पताल में अभी लेटा हुआ था और वहाँ पर एक बड़ा सा जायंट बनता जा रहा था और वहाँ से जायंट बनकर वो बाहर आ जाता है, जिस वजह से सारे लोग उससे डरने लगते हैं। वो ये देखते हुए डर के मारे उठ जाता है और तभी वो ये सोचता है कि जिम, एक्सरसाइज और डाइटिंग की वजह से वो इतनी आसानी से कम नहीं होने वाला, इसीलिए वो अपने साइंस प्रोजेक्ट को इस्तेमाल करने की सोचता है। वो रात में लैब में जाता है, मेडिसिन फिर से बनाता है और ख़ुद में वो मेडिसिन यूज़ कर लेता है। वो मेडिसिन को पी जाता है।
उसका बीपी और हार्ट रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था, मगर उसका ये प्रोजेक्ट कामयाब हो चुका था। वो जैसे ही सुबह में उठता है वो अपने आप को आईने में देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान और दंग रह जाता है, क्योंकि अब वो मोटा नहीं रहा और वो काफ़ी ज़्यादा फिट और यंग इंसान बन चुका था। वो बाहर जाकर चिल्ला चिल्ला कर सभी को ये बता रहा था और सबसे पहले वो शॉपिंग मॉल में जाता है अपने लिए अपने साइज़ के नए कपड़े लेने, और तभी वो फिर से लैब में आ जाता है और वहाँ पर काम करने लगता है। तभी वहाँ पर कार्ला आ जाती है। कार्ला उसे पहचान नहीं रही थी, इस वजह से वो खुद को बडी लव नाम से उसके सामने इंट्रोड्यूस करता है। वो उस रात के बारे में उसे कुछ भी नहीं बताता और ना ही ये बताता है कि वो शर्मन है। वो बताता है कि मैं शर्मन का एक लैब असिस्टेंट हूँ। वो उसे डेट पर जाने के लिए पूछता है। कार्ला उसे हाँ कर देती है क्योंकि वो शर्मन का असिस्टेंट था। तभी अचानक से उसकी उंगलियां काफ़ी ज़्यादा मोटी होने लगती है। वो कार्ला को वहाँ से बाहर भेज देता है जल्दी से, क्योंकि वो अब शेरमन में फिर से बदलने वाला था। वो वो फिर से मोटा बन चुका था। और फिर अगले दिन कार्ला उसे बडी लव के बारे में बताती है। वो उसे बताती है कि बडी लव उसे डेट पर ले जाना चाहता है। तभी शेरमन उसे बताता है कि बडी काफ़ी ज़्यादा अच्छा इंसान है और तुम्हें उसके साथ डेट पर जाना चाहिए। तभी बडी एक स्पोर्ट्स कार में उसके पास आता है। शर्मन इस कार में तो कभी भी फिट नहीं हो सकता था, इसलिए वो काफ़ी ज़्यादा खुश था इस कार में बैठकर। वो फिर से उसी क्लब में जाते हैं और वो कॉमेडियन सभी लोगों की काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती कर रहा था, मगर इस बार उस कॉमेडियन की बड़ी ही इंसल्ट कर देता है। और तभी वो स्टेज पर जाता है और दोनों के बीच एक कॉमेडी बैटल होती है जिसमें बड़ी जीत जाता है। तभी वो कॉमेडियन उससे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा था क्योंकि सारी अटेंशन शो की बड़ी ने खा ली थी, जिस वजह से वो उसे मारने के लिए आता है, लेकिन बड़ी ही उसे पियानो पर धक्का दे देता है। तभी सारी ऑडियंस बडी के लिए चीयर अप कर रही थी और तभी वो कार्ला को किस कर लेता है और तभी थोड़ी देर में उसका नीचे वाला होठ बड़ा होने लगता है। एलर्जी का बहाना करके वो वहां से बाहर आ जाता है। वहां पर उस क्लब में शेरमन का असिस्टेंट भी था। वो शेरमन का कार्ड देखकर पूछता है कि ये किसका कार्ड है। तभी वो उसे बताता है कि ये तो बडी का कार्ड है, इसे बडी ने दिया था। उसे ऐसा लगता है कि शेरमन का कार्ड इसने चुरा लिया है, इस वजह से वो उस बड़ी के पीछे लग जाता है। वो उसका पीछा करने लगता है। वो उसके पीछे कार तक आ गया था। कार के अंदर वो देखता है कि बड़ी का नीचे वाला होठ काफी ज्यादा बड़ा और लटक रहा था। तभी उसका असिस्टेंट ये समझ जाता है कि शेरमन ने अपने ऊपर वो प्रोजेक्ट को इस्तेमाल किया है, जिस वजह से अब वो कार के अंदर ही फिर से शेरमन बन जाता है, जिस वजह से कार में से उसे बाहर निकालने के लिए कार को काटना पड़ता है। शेरमन कॉलेज के लिए अगले दिन काफी ज्यादा लेट हो चुका था, इसीलिए वो जल्दी जल्दी कॉलेज में आता है और क्लास में देखता है कि कोई भी स्टूडेंट नहीं आया हुआ था अब तक। सिर्फ कॉलेज का डीन उसके रास्ता देख रहा था।
उसकी क्लास में बैठकर, वो भी अकेले। वो डीन उसे स्पोर्ट्स कार के बारे में पूछता है जो कि बडी ने लिया था शेरमन के नाम पर। वो उसे इस खर्चे के बारे में भी कुछ नहीं बोलते हैं, लेकिन वो उसे ये बताते हैं कि हार्लन के उस फंड के बारे में अगर कुछ भी प्रॉब्लम आई तो वो उसे नहीं छोड़ेंगे। शेरमन का वो सीरम प्रोजेक्ट उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद आना चाहिए, बस डीन यही चाहता था। तभी शेरमन कार्ला से मिलता है। कार्ला उसे बडी के बारे में बताती है जो कि उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद था, लेकिन वो बताती है कि बडी काफ़ी ज़्यादा अजीब है। तभी शेरमन कार्ला को अपनी फैमिली से मिलाने डिनर पर ले जाता है और वो कार्ला को उसके पर्सनल रिलेशनशिप और उसके पर्सनल क्वेश्चंस भी पूछने लग जाते हैं, जिस वजह से कार्ला काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करने लगती है। तभी शेरमन के फादर का फार्ट शुरू हो जाता है, जिस वजह से उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तभी शेरमन उसे घर छोड़ने के लिए चला जाता है। तभी शेरमन उससे अपनी फैमिली की ओर से माफ़ी मांगता है और तभी कार्ला उसे बताती है कि मैं बडी का कॉल आने का इंतज़ार कर रही हूँ। तभी शेरमन को यह एहसास होता है कि वो बड़ी बनकर ही कार्ला के साथ रह सकता है और उसके पास जा सकता है, जिस वजह से वो लैब में फिर से जाता है बड़ी बनने के लिए। लेकिन उसका लैब असिस्टेंट उसे ऐसा करने से मना करता है, क्योंकि वो उसे बताता है कि ऐसा करने से तुम्हारा लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, जिस वजह से जिस वजह से आगे चलकर इससे तुम्हें काफ़ी ज़्यादा तकलीफें भुगतना पड़ेंगी। इसका ज़्यादा यूज़ करने पर धीरे धीरे बड़ी शेरमन की बॉडी पर कब्जा कर सकता है। वो लैब असिस्टेंट उसे रोकने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश करता है, लेकिन बडी काफ़ी ज़्यादा चालाक था, इसीलिए वहाँ से निकल जाता है। बडी कार्ला को लेकर होटल जाता है, जहाँ पर शेरमन का रास्ता देखते हुए डीन और हार्ली बैठे हुए थे। डीन और कार्ला बडी को बोलते हैं कि शेरमन का आइडिया तुम हार्लेल को पेश करो। बडी उसे काफ़ी अच्छी तरह से एक्सप्लेन करना शुरू कर देता है। वहाँ पर बैठी हुई लड़कियों के जरिए से वो उसे सारी चीज़ें डिस्क्राइब कर रहा था और शेरमन के नाम का सारा क्रेडिट वो खुद ले लेता है। कार्ला को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था। वो उसे तभी कार्ला बडी को जाकर बताती है कि सबको बता दो कि ये शेरमन का आइडिया था, लेकिन बडी उसे बताता है कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं किसी भी लड़की के साथ रह सकता हूँ। और वो कार्ला को काफ़ी भला बुरा बोल देता है, जिस वजह से कार्ला वहाँ से गुस्से में चली जाती है। तभी डीन शेरमन की सारी पोजीशन बडी को दे देता है और वो प्रोजेक्ट फाइनल करके फाइनल प्रेजेंटेशन बडी को करने का सौंप देता है। बडी सारी रात पार्टी करता है लड़कियों के साथ और वो अगली सुबह अपने आप को शेरमन की बॉडी में पाता है। शेरमन जैसे ही उठता है वो अपने आजू बाजू देखता है कि सारी लड़कियों के साथ वो सोया हुआ था। तभी कार्ला वहां पर आ जाती है और वो उसे इतनी लड़कियों के साथ देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान थी। वो उसे काफ़ी ज़्यादा बातें सुनाती है और उसे कहती है कि तुम भी बड़ी की तरह ही हो। तभी नेक्स्ट डे कॉलेज में शेरमन को यह पता चलता है, डीन उसे बताता है कि तुम्हें फायर कर दिया गया है और तुम्हारी जगह अब बडी को दे दी जा चुकी है।
वो घर पर बैठकर खाना खा रहा था, तभी उसके हाथ से वीसीआर चालू हो जाता है। बडी की वीडियो स्टार्ट हो जाती है जो कि शेरमन का काफ़ी ज़्यादा बुरी तरह से मजाक उड़ा रहा था और उसे वो सीरम लेने को कहता है। तभी शेरमन वो सारी सीरम डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देता है। बडी जो कि काफ़ी ज़्यादा चालाक था, उसने शेरमन की डाइट ड्रिंक पे भी वो, वो लिक्विड मिलाया था, जिस वजह से जैसे ही बडी वो डाइट ड्रिंक पीता है वो फिर से बड़ी बन जाता है। और तभी वो हॉल में चला जाता है और तभी वो उसका लैब असिस्टेंट देखता है कि उसकी लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। अगर एक और डोज बडी ने ले लिया यानी शेरमन ने ले लिया तो वो हमेशा के लिए बड़ी रह जाएगा और शेरमन हमेशा के लिए मर जाएगा। बडी तभी सभी लोगों को सीरम के बारे में बताता है। उसका पेट काफ़ी ज़्यादा मोटा हो रहा था, कभी उसकी आंख मोटी हो रही थी, अचानक से उसके शरीर का एक एक अंग मोटा होने लग रहा था। सभी लोग उसे देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो रहे थे। तभी वहाँ पर वो लैब असिस्टेंट आ जाता है और उसे उस सीरम को लेने के लिए मना करता है। तभी बड़ी अचानक से अपना गला दबाने लगता है। तभी ये पता चलता है कि वो हाथ तो जो कि बड़ी का गला दबा रहा था वो बड़ी का नहीं बल्कि शेरमन का है, जो कि बड़ी को सीरम पीने से रोक रहा था। और फिर अंत में बड़ी वो सीरम नहीं पी पाता और शेरमन फिर से बाहर आ जाता है। वो सभी के सामने बड़ी से शेरमन बन गया था, जिस वजह से सभी लोग काफी ज्यादा हैरान थे और डर चुके थे उससे। तभी शेरमन सभी को बताता है कि ये प्रोजेक्ट सभी की मदद करने के लिए, सभी का मोटापा दूर करने के लिए था, लेकिन ये काफ़ी बुरी तरह से फेल हो चुका है। और बताता है कि मुझे खुद से ही एक हेल्दी तरीके से वेट लॉस करने की कोशिश करनी चाहिए थी। वो निराश होकर वहाँ से जाने लगता है। तभी कार्ला उसके पास आती है, उसे रोकती है और उसे डांस करने के लिए पूछती है। उसे वो बताती है कि मैं तुम्हारे साफ मन की वजह से तुम्हें हमेशा से पसंद करती हूँ। और तभी हार्डल भी शेरमन को फंड देने के लिए तैयार हो जाता है। वो ये बताता है कि शेरमन का प्रोजेक्ट चाहे फेल हो गया हो, लेकिन उसकी ईमानदारी ने मेरा दिल जीत लिया है। तभी शेरमन कार्ला के साथ डांस करने लगता है। इसी के साथ इस मूवी एक्सप्लेनेशन वीडियो का यहीं पर ही एंड होता है। तो अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर दबाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको और भी ऐसे किस टॉपिक पर वीडियोस चाहिए। मिलते हैं ऐसे ही ऑसम टॉपिक के साथ अगली वीडियो में। Till then bye.